भगवान विष्णु राम अवतार। भगवान विष्णु हिंदू त्रिदेवों में से एक हैं। श्रीमद् भागवत पुराण में भगवान विष्णु के 22 अवतारों का वर्णन है, वहीं कुछ धर्मशास्त्रों में 24 अवतार भी बतलाए गए हैं, जिनमें से 10 अवतार प्रमुख हैं। गरुड़ पुराण में दशावतार का वर्णन है। पहले तीन अवतार अर्थात मत्स्य, कूर्म और वराह प्रथम महायुग में अवतीर्ण हुए। पहला महायुग सत्य युग या कृत युग है। नरसिंह, वामन, परशुराम और राम दूसरे अर्थात त्रेतायुग में अवतरित हुए। कृष्ण और वेंकटेश्वर द्वापर युग में अवतरित हुए। इस समय चल रहा युग कलयुग है और भागवत पुराण की भविष्यवाणी के आधार पर इस युग के अंत में कल्कि अवतार होगा। इससे अन्याय और अनाचार का अंत होगा। राम या श्रीराम या श्रीरामचंद्र भगवान विष्णु के दस अवतारों में से सांतवें अवतार हैं। राम के कथा से संबद्ध सर्वाधिक प्रमाणभूत ग्रंथ आदिकाव्य वाल्मीकीय रामायण के अनुसार चैत्र मास की नवमी तिथि में पुनर्वसु नक्षत्र में पांच ग्रहों के अपने उच्च स्थान में रहने पर तथा कर्क लग्न में चंद्रमा के साथ बृहस्पति के स्थित होने पर रामजी का जन्म हुआ। पुराणों में श्री राम के जन्म के बारे में स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं कि श्री राम का जन्म वर्तमान भारत के अयोध्या नामक नगर में हुआ था, जो कि भगवान राम के पूर्वजों की ही राजधानी थी। रामचंद्र के पूर्वज रघु थे। ऋषि वाल्मीकि ने रामायण की रचना की थी। स्वामी तुलसीदास ने भी उनके जीवन पर केंद्रित भक्तिभावपूर्ण सुप्रसिद्ध महाकाव्य रामचरितमानस की रचना की थी। श्रीराम रामायण के अनुसार राजा दशरथ और रानी कौशल्या के सबसे बड़े पुत्र सीता के पति व लक्ष्मण, भरत तथा शत्रुघ्न के भ्राता थे। राजा दशरथ को चौथेपन तक संतान प्राप्ति नहीं हुई। तदोपरांत राजा दशरथ ने पुत्रेष्टि यज्ञ कराया, जिसके फलस्वरूप उनके पुत्रों का जन्म हुआ। श्रीराम अपनी सगी बहन शांता से छोटे थे। हनुमान उनके परम भक्त हैं। धर्म के मार्ग पर चलने वाले राम ने अपने तीनों भाइयों के साथ गुरु वशिष्ठ से शिक्षा प्राप्त की। लंका के राजा रावण का वध उन्होंने ही किया था। उनकी प्रतिष्ठा मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में है, क्योंकि उन्होंने मर्यादा के पालन के लिए राज्य, मित्र, माता-पिता तक का त्याग किया। विष्णु सहस्रनाम पर लिखित अपने भाष्य में आद्य शंकराचार्य ने पद्मपुराण का उदाहरण देते हुए कहा है कि नित्यानंद स्वरूप भगवान में योगीजन रमण करते हैं, इसलिए वे राम हैं। ब्राह्मणों के अनुसार श्रीराम न्यायप्रिय थे।
उन्होंने बहुत अच्छा शासन किया, इसलिए लोग आज भी अच्छे शासन को रामराज्य की उपमा देते हैं। इनके दो पुत्रों कुश व लव ने इनके राज्यों अयोध्या और कौशलपुर को संभाला। वैदिक धर्म के कई त्योहार जैसे दशहरा, राम नवमी और दीपावली श्रीराम की वनकथा से जुड़े हुए हैं। वैदिक साहित्य में राम का उल्लेख प्रचलित रूप में नहीं मिलता है। ऋग्वेद के मंत्रों का रामकथापरक अर्थ सिद्ध नहीं हो पाया है। तात्पर्य यह कि प्रचलित राम का अवतारी रूप वाल्मीकीय रामायण एवं पुराणों की ही then है। राम की महाकाव्य कहानी की रचना रामायण अपने वर्तमान रूप में आमतौर पर सातवीं और चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच की है। हिंदू धर्मशास्त्रों में विशेषतः पौराणिक साहित्य में उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार परंपरागत रूप से राम का जन्म आज से लगभग आठ लाख अस्सी हजार एक सौ वर्ष पहले माना जाता है। प्रख्यात मराठी शोधकर्ता विद्वान डॉ पद्माकर विष्णु वर्तक ने एक दृष्टि से इस समय को संभाव्य माना है। अपने सुविख्यात ग्रंथ वास्तव रामायण में डॉ वर्तक ने मुख्यतः ग्रहगतियों के आधार पर गणित करके वाल्मीकीय रामायण में उल्लिखित ग्रह स्थिति के अनुसार राम की वास्तविक जन्मतिथि 4 दिसंबर तिहत्तर सौ तेईस ईसा पूर्व को सुनिश्चित किया है। श्री राम के पिता दशरथ ने उनकी सौतेली माता कैकेयी को उनकी किन्हीं दो इच्छाओं को पूरा करने का वचन दिया था। कैकेयी ने दासी मंथरा के बहकावे में आकर इन वरों के रूप में राजा दशरथ से अपने पुत्र भरत के लिए अयोध्या का राजसिंहासन और राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास मांगा। पिता के वचन की रक्षा के लिए राम ने खुशी से चौदह वर्ष का वनवास स्वीकार किया। पत्नी सीता ने व भाई लक्ष्मण ने भी राम के साथ चौदह वर्ष वन में बिताए। वनवास के समय रावण ने सीता जी का हरण किया था। रामायण में सीता के खोज में सीलोन या लंका या श्रीलंका जाने के लिए 48 किलोमीटर लंबे 3 किलोमीटर चौड़े पत्थर के सेतु का निर्माण करने का उल्लेख प्राप्त होता है, जिसको रामसेतु कहते हैं। सीता को, को पुनः प्राप्त करने के लिए राम ने हनुमान, विभीषण और वानर सेना की सहायता से रावण के सभी बंधु-बांधवों और उसके वंशजों को पराजित किया तथा लौटते समय विभीषण को लंका का राजा बनाकर अच्छे शासक बनने के लिए मार्गदर्शन किया। राम, सीता, लक्ष्मण और कुछ वानर जन पुष्पक विमान से अयोध्या की ओर प्रस्थान किए। वहां सबसे मिलने के बाद राम और सीता का अयोध्या में राज्याभिषेक हुआ। जब रामचंद्र जी का जीवन पूर्ण हो गया, तब वे यमराज की सहमति से सरयू नदी के तट पर गुप्तार घाट में देह त्याग कर पुनः बैकुंठ धाम में विष्णु रूप में विराजमान हो गए।
सीता रामचंद्र स्वामी मंदिर भारत के सबसे प्रसिद्ध राम मंदिर में से एक है, जो तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम जिले के भद्राचलम में स्थित है। इस मंदिर का भगवान राम से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण इतिहास है, क्योंकि रामचंद्र स्वामी मंदिर वहां स्थित है जहां भगवान राम ने सीता को लंका से वापस लाने के लिए गोदावरी नदी पार की थी। मंदिर के अंदर स्थापित मूर्ति त्रिभंग के तेवर में खड़ी है, जिसमें भगवान राम धनु और हाथ में बाण लिए हुए हैं और देवी सीता हाथ में कमल लिए उनके बगल में खड़ी है। श्री राम तीर्थ मंदिर पंजाब के अमृतसर में स्थित प्राचीन राम मंदिर है, जिसके बारे में माना जाता है कि यह वाल्मीकि के आश्रम का स्थान है। हिंदू महाकाव्यों की माने तो सीता ने इस आश्रम में जुड़वा बालक लव और कुश को जन्म दिया था। इस मंदिर की वास्तुकला परंपरा और आधुनिकता के अद्वितीय मिश्रण है। रामटेक मंदिर भारत के प्रसिद्ध राम मंदिर में से एक है, जो महाराष्ट्र राज्य में नागपुर से लगभग सत्तावन किलोमीटर की दूरी पर स्थित इस प्राचीन मंदिर के बारे में कहा जाता है कि बारिश के समय भगवान श्री राम ने इस जगह पर चार महीने के लिए ठहरे थे। ऐसा भी माना जाता है कि उन्होंने इस जगह पर दैवीय शस्त्रों का ज्ञान और ब्रह्मास्त्र हासिल किया था। रामचौरा मंदिर भारत के बिहार राज्य में हाजीपुर के पास रामभद्र में स्थित भगवान राम को समर्पित एक प्रमुख राम मंदिर है। स्थानीय लोक कथाओं के अनुसार यह मंदिर रामायण काल से ही अस्तित्व में है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री राम ने जनकपुर जाने के रास्ते में इस स्थान का दौरा किया गया था, जहां उनके चरण चिन्हों की पूजा की जाती है। राम मंदिर के बारे में उल्लेख मिलता है कि ईसा के लगभग 100 वर्ष पूर्व उज्जैन के चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य संतों के निर्देश से सम्राट ने यहाँ एक भव्य मंदिर के साथ ही कूप, सरोवर, महल आदि बनवाए। शुंग वंश के प्रथम शासक पुष्यमित्र शुंग ने भी मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। अंततः 1527 से 28 ईस्वी में इस भव्य मंदिर को तोड़ दिया गया और उसकी जगह बाबरी ढांचा खड़ा किया गया। अयोध्या में राम जन्मभूमि के स्थान पर बनाया जा रहा है। वह 5 अगस्त 2020 को भूमि पूजन अनुष्ठान किया गया था और मंदिर का निर्माण आरंभ हुआ था। बीएनटी की खास पेशकश।